नमस्कार, आप देख रहे हैं जियो news. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दोपहर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक जियो news को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर जियो news को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए। ममता बनर्जी का बड़ा बयान, कहा pm modi के साथ बातचीत करने को तैयार, लेकिन पहले सीएए को वापस लें। जी हां, नागरिकता संशोधन कानून को वापस लेने को लेकर पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी लगातार मोदी सरकार पर दबाव बना रही हैं, लेकिन सरकार की तरफ से अब तक यह कहना है कि वह इस कानून को किसी भी कीमत पर वापस नहीं लेगी। वहीं दो हफ्ते पहले pm modi पश्चिम बंगाल के दौरे पर गए हुए थे, जहां ममता बनर्जी ने इस कानून को लेकर प्रधानमंत्री से बातचीत करने को लेकर मुलाकात की थी, लेकिन प्रधानमंत्री की तरफ से कहा गया कि वे उस मुद्दे पर बातचीत करने के लिए दिल्ली आएं। pm modi के इस न्योता पर ममता बनर्जी देर से ही सही अब उनका एक बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है कि वे pm modi से बातचीत करने को तैयार हैं, लेकिन सबसे पहले सीएए कानून को वापस लिया जाए। एमएनएस चीफ राज ठाकरे का यू टर्न, कहा नागरिकता कानून को नहीं दिया समर्थन। जी हां, महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के अध्यक्ष राज ठाकरे ने कहा कि उन्होंने नागरिकता संशोधन कानून का समर्थन नहीं किया है। एमएनएस चीफ ने कहा कि उनके बयान को मीडिया ने गलत तरीके से पेश किया है। उन्होंने कहा कि मैंने सीएए का समर्थन नहीं किया, लेकिन अवैध पाकिस्तानी और बांग्लादेशी मुसलमानों को देश से बाहर करने की बात कही थी। मेरे इस बयान का मीडिया ने गलत अर्थ निकाल लिया। मुंबई स्थित अपने घर कृष्ण कुंज में पार्टी पदाधिकारियों की एक बैठक में राज ठाकरे ने यह बात कही। बताया जा रहा है कि एमएनएस ने यह बैठक सीएए और राष्ट्रीय नागरिक रजिस्टर पर पक्ष रखने पर विचार विमर्श करने के लिए बुलाई थी। हालांकि पार्टी ने इसके समर्थन या विरोध करने को लेकर कुछ स्पष्ट नहीं बताया है। दिल्ली विधानसभा चुनाव 2020 में मनोज तिवारी का तंज, कहा अहंकार में केजरीवाल इंदिरा इज इंडिया जैसी बातें कह रहे हैं। जी हां, दिल्ली विधानसभा चुनाव में स्कूलों के मुद्दे पर भाजपा और आम आदमी पार्टी के बीच आरोप प्रत्यारोप जारी है। मुख्यमंत्री arvind kejriwal ने भाजपा पर स्कूलों की झूठी रिपोर्ट जारी कर जनता का अपमान करने का आरोप लगाया, तो दिल्ली भाजपा प्रदेश अध्यक्ष मनोज तिवारी ने इस मुद्दे पर पलटवार किया है। मनोज तिवारी ने मंगलवार को ट्वीट कर कहा कि केजरीवाल जी, amit shah जी ने आपकी शिक्षा नीति में कमियां बताई तो आपने उसे जनता का अपमान बता दिया। आप कब से दिल्ली की जनता हो गए? ये अहंकार ही है कि आप इंदिरा इज इंडिया जैसी बात कह रहे हैं। आपकी शिक्षा नीति पूरी तरह से फेल साबित हुई है। अब लोगों को भ्रमित करना बंद कर दीजिए। मनोज तिवारी ने यह जवाब केजरीवाल के उस ट्वीट पर दिया है जिसमें उन्होंने गृहमंत्री amit shah को संबोधित करते हुए कहा था कि आपके सांसदों की झूठी रिपोर्ट है, बंद स्कूलों के वीडियो बनाकर आपने लोगों को गुमराह किया है। दिल्ली की शिक्षा क्रांति 16 लाख बच्चों, उनके पेरेंट्स और पैंसठ हजार शिक्षकों की मेहनत से हुई है। आप रोज उनकी मेहनत का अपमान करते हैं। आप दिल्ली के लोगों से इतना नफरत क्यों करते हैं?
प्रशांत किशोर पर बरसे नीतीश कुमार, कहा amit shah के कहने पर पार्टी में लिया था तो प्रशांत किशोर ने ट्वीट कर कुछ इस तरह दिया जवाब। जी हां, बिहार विधानसभा चुनाव की तैयारियों को लेकर जनता दल यूनाइटेड की तरफ से मंगलवार को पार्टी के नेताओं की एक बैठक बुलाई गई। बैठक में रणनीतिकार और जदयू के वरिष्ठ नेता प्रशांत किशोर नहीं दिखे। ऐसे में यह बात उठने लगी कि प्रशांत किशोर सीएम नीतीश कुमार के साथ हैं या नहीं, जिस पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि बीजेपी नेता amit shah के कहने पर प्रशांत किशोर को पार्टी में लिया गया था, अब जिसे जहां जाना है जा सकता है। उनके इस बयान के बाद प्रशांत किशोर ने ट्वीट कर सीएम नीतीश कुमार को जवाब दिया है। प्रशांत किशोर ने ट्वीट कर कहा कि आप मुझे पार्टी में क्यों और कैसे लाए, इस पर इतना गिरा हुआ झूठ बोल रहे हैं, यह आपकी बेहद खराब कोशिश है मुझे अपने रंग में रंगने की। आगे उन्होंने कहा कि अगर आप सच बोल रहे हैं तो कौन यह भरोसा करेगा कि अभी भी आप में इतनी हिम्मत है कि आप amit shah द्वारा भेजे गए आदमी की बात न सुनें। शर्जील इमाम की गिरफ्तारी पर बीजेपी नेता गिरिराज सिंह ने केजरीवाल पर कसा तंज, कहा amit shah ने कर दिखाया। जी हां, विवादित बयान देने के आरोपी जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय छात्र शर्जील इमाम को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच की टीम ने शर्जील इमाम को बिहार के जहानाबाद से दबोचा है। शर्जील इमाम पकड़े जाने पर बीजेपी नेता और केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने दिल्ली के सीएम केजरीवाल पर निशाना साधा है। उन्होंने ट्वीट कर लिखा कि केजरीवाल जी, शर्जील इमाम तो पकड़ा गया, amit shah जी ने कर दिखाया। ये सब टुकड़े टुकड़े गैंग देश को तोड़ने का काम करें और आप उसको बचाने के लिए फाइलें दबाकर बैठे रहो। आपको बता दें कि दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal ने गृह मंत्री amit shah से पूछा था कि संशोधित नागरिकता कानून का विरोध करने वाले jnu के छात्र शर्जील इमाम को बेहद गंभीर बयान देने के आरोप के बावजूद अब तक गिरफ्तार क्यों नहीं किया गया।